ये मे मतमिदं नित्यम अनुतिष्ठन्ति मानवाः श्रद्धावन्तोऽनसूयन्तो मुच्यन्ते तेऽपि कर्मभिः। जो मनुष्य दोष बुद्धि से रहित और श्रद्धा से युक्त हुए सदा मेरे इस मत का अनुष्ठान पूर्वक पालन करते हैं, वे कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाते हैं। श्रद्धा से जो मनुष्य जीवन को जीता है उसी का जीवन सार्थक जीवन हो पाता है। कितने लोग श्रद्धा कर पाते हैं? श्रद्धा एक तीसरी आंख है जो आपको जीवन का नया आयाम दे देती है, जीवन जीने की कला सिखा देती है। जब हम अविश्वास से, शक से, संदेह से भर जाते हैं तो सब कुछ जैसे विषाक्त हो जाता है। जीवन ऐसा लगता है जैसे घुटन से भरा हो। श्रद्धा विश्वास नहीं, श्रद्धा है जहाँ पर अविश्वास का स्थान नहीं है और व्यक्ति पूरी एनर्जी के साथ अपने कर्तव्यों का निर्वाह करता है। जब व्यक्ति श्रद्धालु होता है तब वह अंधविश्वास से नहीं भरता, तब उसकी आत्मा उसे बताती है कि क्या सही है और क्या गलत है। जहाँ जाकर अपने आप ही आत्मा बताए, अपने आप अंदर से उपजे कि हाँ यह स्थान ठीक है, ये सिद्धांत ठीक है, ये वचन ठीक है, तो समझिए व्यक्ति फिर उसी ओर चलता है, यानी श्रद्धा का जन्म हो जाता है। ये श्रद्धा स्वयं हृदय से उपजती है, ये बाहर का थोपा हुआ विश्वास नहीं, ये अंधविश्वास भी नहीं, ये तो हृदय की पुकार है जो मनुष्य के भीतर से उपजती है। जब मनुष्य श्रद्धा करता है तो समझिए उसकी आत्मा उसे कुछ कह रही होती है। हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन परसेंट मौक़ों पर लोग सिर्फ विश्वास करते हैं, यानी ऊपर ऊपर से चीज़ों को लेते हैं, हृदय से नहीं लेते। एक व्यक्ति बोलता है कि आत्मा अमर है, ये शरीर, ये देह कुछ भी नहीं, परंतु जब शरीर को चोट पहुंचती है तब उस समय आत्मा का ज्ञान लुप्त हो जाता है। जब शरीर स्वस्थ होता है तो कहना आसान है कि आत्मा अजर अमर है और देह अनित्य है, तब कहना आसान है। परंतु चोट लग जाए, बुखार चढ़ जाए, बीमार हो जाए, तब शरीर ही सब कुछ हो जाता है। तब आप ये नहीं कहते कि शरीर को दर्द हो रहा है, तब शरीर अलग नहीं, तब आप शरीर ही हो जाते हैं। तो यदि ऊपर का विश्वास बनाएंगे तो ऐसा होगा ही होगा। परंतु जब अनुभव होता है, आप उस चीज़ को महसूस करते हैं, अंदर से आत्मानुभूति होती है, तो उस आत्मानुभूति में आपको ज्ञान मिलता है, तब श्रद्धा उपजती है। कहते हैं विवेकानंद परमात्मा के बारे में जानना चाहते थे, भटकते थे कि परमात्मा कहाँ है, कौन है, कोई मुझे बता दे ईश्वर के बारे में। दीवानों की तरह भटकते थे। एक दिन उन्हें पता चला कि देवेंद्रनाथ आए हुए हैं। वह एक झील के बीच में एक नाव में रहते हैं, साधना करते हैं, महर्षि हैं। तो महर्षि के दर्शन की इच्छा जागी। रात्रि में वे कूद पड़े झील में और पार करके नाव में पहुंचे जहां महर्षि देवेंद्रनाथ बैठे थे। महर्षि देवेंद्रनाथ रविंद्रनाथ टैगोर के रिलेशन में थे। तो महर्षि ने जैसे ही विवेकानंद को देखा तो चौंक गए कि रात्रि में एक युवक झील पार करके मेरी नाव तक पहुंचा, पूरा भीगा हुआ है, ये क्यों आया? तो उन्होंने बोला कि तुम कौन हो, क्यों आए? तब विवेकानंद ने उनके इस प्रश्न का उत्तर नहीं दिया, बल्कि एक और प्रश्न पूछा। विवेकानंद बोले कि आप मुझे बताइए कि क्या आप परमात्मा को जानते हैं? क्या आपने उनके दर्शन किए हैं? अब महर्षि देवेंद्रनाथ एकदम चौंक गए, घबरा गए कि ये क्या पूछ लिया। अब आंखों में झिझक आ गई। उन्होंने कहा, अरे अभी तो भीगे हुए हो, बैठो आराम से, फिर आगे की चर्चा करते हैं। अब उनकी आंखों की जो झिझक थी वो विवेकानंद ने देख ली।
उन्होंने कहा, बस अब और कुछ नहीं जानना चाहता, समझ आ गया आपको नहीं पता। और वापस झील में कूद गए, वापस आ गए। फिर एक दिन उन्हें रामकृष्ण परमहंस का पता चला कि रामकृष्ण माँ काली से बात करते हैं, परमात्मा के दर्शन करते हैं। तो विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस के पास पहुंचे और उनसे बोले कि क्या आप परमात्मा के बारे में कुछ जानते हैं? अब विवेकानंद ने जैसे ही पूछा, रामकृष्ण विवेकानंद को देखकर, उनकी आत्मा को देखकर समझ गए कि ये मुमुक्षु है, ये मोक्ष के लिए प्यासा है। तो उसकी आंखों में आंखें डालकर बोले कि तू जानना चाहता है, क्या तू अभी जानना चाहता है? तुझे दिखाऊं, परमात्मा के दर्शन कराऊं। अब विवेकानंद एकदम घबरा गए क्योंकि ऐसे उत्तर की आशा न थी। रामकृष्ण परमहंस ने अपना स्पर्श दिया और उनके स्पर्श से विवेकानंद को समाधि लग गई। तीन दिन तक वे समाधि में लीन रहे और ऐसे आनंद का अनुभव रहा कि जिसका बखान भी नहीं हो सकता। तो जो व्यक्ति श्रद्धा से भरा है, जिसके अंदर वह अनुभूति है, उसकी आंखें बता देंगी कि जो बोल रहा है प्राणों से बोल रहा है। तो जब रामकृष्ण बोलते हैं तो एक गहरी श्रद्धा से बोलते हैं। महर्षि देवेंद्रनाथ जब कहते हैं तो ऊपर ऊपर का विश्वास है, गहरी श्रद्धा नहीं। तो ये श्रद्धा हृदय की समग्रता है। जब पूरी तरह से मन हृदय जुड़ जाता है तब उस समय जो निकलता है वो श्रद्धा है। कहते हैं जीसस ने कुछ बीज फेंके खेत के पास, कुछ बीज पत्थर से टकराए, कुछ रास्ते पर गिर गए, कुछ खेत की बाउंड्री पर गिरे और कुछ खेत के बीच में गिर गए। तो उन्होंने शिष्यों से पूछा कि ये बताओ कौन सा बीज अंकुरित होगा? तो शिष्यों ने अलग-अलग बातें बोली। तब जीसस ने समझाया कि पत्थर पर जो बीज गिरे वो कभी अंकुरित नहीं होंगे, जो रास्ते पर गिरे वो राहगीर के पैर पड़ने के कारण वो कुचले जाएंगे। जो खेत की बाउंड्री पर भी गिरे हैं, मेड़ पर गिरे हैं, उनमें से कुछ उगेंगे कुछ नहीं, क्योंकि कभी-कभी राहगीर चलते हैं।
और जो खेत के बीच में गिरते हैं वो बीज वो अंकुरित होंगे। तो ऐसे ही जिनका हृदय पत्थर का है, जिनके अंदर करुणा नहीं, प्रेम नहीं, भावनाओं का भीनापन नहीं, उनको आप कैसा भी विचार दीजिए, सात्विक विचार दीजिए, वो कभी अंकुरित होगा नहीं। परंतु जिन्होंने अपनी मन की भूमि को उपजाऊ बनाया, जिन्होंने अपने हृदय को कोमल बना लिया, उनके हृदय में अंकुरण अवश्य होता है। तो ये श्रद्धा भी उपजती है उन्हीं लोगों के अंदर जिनका अंतःकरण शुद्ध हो जाता है। इसलिए गीता बल देती है निष्काम कर्म योग को कि निष्काम कर्म करो तभी तो अंतःकरण शुद्ध होगा। भक्ति करो परमात्मा की, परमात्मा का नाम लो, नाम स्मरण करो, क्योंकि नाम स्मरण से आपके अंदर शुद्धता आएगी। भगवान का नाम लीजिए। प्रभु के राज्य में कौन प्रवेश करता है? तो जीसस कहते हैं कि बच्चे प्रभु के राज्य में प्रवेश कर जाएंगे अगर बच्चों जैसा भोलापन है, इनोसेंस है, तभी प्रभु के राज्य में प्रवेश मिलेगा। तो वो भोलापन चाहिए। यदि भोलापन नहीं है, भावना नहीं है, तो नहीं पहुंचेंगे। आप देखते हैं एक बच्चे को जब थका हुआ होता है तो कैसे माँ की गोद में चला जाता है और उसे कितनी शांति मिलती है, जैसे माँ की गोद में आकर दुनिया की सारी समस्याओं का हल मिल गया हो। तो ऐसे ही जो श्रद्धालु होता है वो परमात्मा की गोद में चला जाता है और परमात्मा की गोद में जाकर उसे शांति मिलती है, उसके मन को तसल्ली मिलती है। इसलिए ज्ञानी बेचैन नहीं, वो चैन में होता है, क्योंकि हर समय परमात्मा की गोद में होता है।